प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे जी जो के रिलेटिटिट है सॉल्व दर रियल लाइफ प्रॉब्लम्स इन्वालविंग HCF एंड LCM से HCF कहते हैं जी हाइस्ट कॉमन फेक्टर को जबके LCM कहते हैं लीस्ट कॉमन मल्टिपल को स्टेट्मेंट है प्रॉब्लम की के मतलब एक ऐसा छोटे से छोटा नंबर फाइंड करना है जो जब 24 से उसको डिवाइड किया जाए तो उससे चार रिमेंडर आ जाना चाहिए अगर उसी नंबर को 32 से डिवाइड करें तब भी चार रिमेंडर आना चाहिए और अगर 48 को भी उसी नंबर मतलब उसी नंबर को 48 से डिवाइड किया जाए तब भी चार ही रिमेंडर आए तो हमने वो number find करना है देखें एक बात जो हमें पता चल रही है कि इसका मतलब कि वो number इन तीनों के multiples में होगा और इन तीनों के multiples में जो भी इनका multiple बनेगा तीनों का common उसमें से चार वो जादा होगा ठीक है तो अगर हम यहां पर solution स्टार्ट करते हैं हम ऐसा करते हैं कि पहले इन तीनों numbers का LCM मालूम कर लेते हैं तो least common multiple उससे हमें यह फादा हो जाएगा कि एक तो वो छोटा number हमें मिल जाएगा और दूसरी बात यह कि हम देख लेंगे कि वो कौन सा number है ठीक है जो तीनों के multiple का common है तो multiples of पहले अगर 24 की बात कर ली जाए तो 24 का first multiple है 24 फिर है 48 ठीक है फिर है 72 ठीक है नहीं इसमें अगर आप add करें देखे 72 और फिर बनता है 96 इसमें अगर हम multiples of 32 लिखे तो देखे इसमें first multiple है 32 second multiple है 64 third multiple है 96 इसमें अगर हम multiples of 48 लिखे तो इसमें 48 है first multiple 96 है second multiple and so on देखे मैंने एक बात note की कि multiples में 96 जो है वो 24 का भी multiple है 96 32 का भी multiple है और 96 48 का भी multiple है इसका मतलब कि इनका जो least common multiple है वो 96 है इससे छोटा कोई multiple नहीं है ऐसा जो के तीनों में common हो ठीक है इससे आगे हो सकते है अब अगर मैं 24 को 96 से डिवाइट करूँगा तो मेरा answer 4 आएगा लेकिन मिझे remainder 4 चाहिए था इदर तो मेरा remainder 0 आ रहा है तो इसका मतलब जो required number है ठीक है मैंने जैसे शुरू में कहा था कि वो जो भी इनके तीनों के LCM का answer आएगा उसमें 4 जएदा होगा तो required number जो होगा वो हम यू लिख देंगे कि वो होगा LCM प्लस 4 तो LCM कितना आया है LCM अगर हम देखें तो वो आया था 96 और इसमें हम 4 एड़ कर देंगे तो इसका मतलब जो required number है वो 100 है अब आप अगर 100 को 24 से divide करते हैं तो 24 4 जा 96 आएगा और remainder 4 आजेगा इसी तरीके से आप 32 से अगर divide करते हैं तो 32 3 time 96 आएगा और remainder 4 आजेगा ठीक है इसी तरीके से अगर आप 96 को 40 sorry 100 को 100 लिखना था मैंने 48 से divide करते हैं 48 2 time 96 और remainder 4 आजेगा इसका मतलब यह हमने चेक भी कर लिया कि वाकई हमारा जवाब जो 100 वो बिल्कुल दुरूस्त है